Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.
नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करूंगा आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, क्योंकि आज बाजार में आई है बड़ी गिरावट। और जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में भी प्रिडिक्शन करी थी कि बाजार में गिरावट आएगी, मॉर्निंग से हम चिल्ला रहे हैं टेलीग्राम चैनल पे कि बाजार गिरेगा और बाजार गिरा। बाजार के गिरने का कारण क्या था वो मैं आज डिटेल में आपको बताना चाहूंगा। इसमें मैं आपको ऑप्शन चेन का डेटा भी दिखाऊंगा, साथ साथ टेक्निकल चार्ट्स में कौन से पैटर्न्स बने थे आज की वीडियो में बताऊंगा। इसके अलावा मैं आपको टाइम फ्रेम के, के बारे में बताऊंगा, भाई टाइम फ्रेम के हिसाब से कैसे कंफर्मेशन लेनी थी और टाइम फ्रेम ने हमें कैसे बताया कि बाजार में जो टॉप बना है यहां से बाजार में डिस्ट्रीब्यूशन आ सकती है। इसके अलावा मैं आपको मंडे की मार्केट की भी एनालिसिस करके बताऊंगा कि भाई मंडे को बाजार क्या हो सकता है, कहां खुल सकता है, मंडे को बाजार में क्या तेजी आएगी या फिर मंदी आएगी, इन सारी चीजों में हम चर्चा करेंगे। तो आज की वीडियो काफी स्पेशल है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे हम bank nifty की, क्योंकि bank nifty में हमारा basically main focus bank Nifty में था और bank nifty में हम मॉर्निंग से बोल रहे थे कि भाई बाजार गिरने वाला है। क्यों गिरने वाला है, क्या रीजन था, और गिरावट जो आई है, एक बड़ी गिरावट जो है 500 पॉइंट के आसपास की गिरावट मिली है हमें bank nifty में, उसके बारे में भी हम डिटेल चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम bank nifty का चार्ट आपके सामने ओपन कर लेते हैं और bank nifty का यहाँ पे सबसे पहले हम लेंगे 15 मिनट का चार्ट। दोस्तों आज की वीडियो में ना मैं बहुत डिटेल में बहुत मन से आपके लिए कुछ बताने वाला हूं, कुछ सिखाने वाला हूं। अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे, आज हमारी वीडियो को पूरा तक देख लेना, आपके ना मतलब आंखें फटी की फटी रह जाएंगी, क्योंकि आज हम कुछ स्ट्रेटेजीज के बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं। ओवरऑल बाजार जो होता है वो कैसे चलता है, कैसे रिएक्ट करता है, कैसे बिहेव करता है, कहां पे बाय सेल की अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं, उनके बारे में हम चर्चा करना चाहेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं यहां पे लेता हूं bank nifty का चार्ट और एक इंडिकेटर मैं यहां यूज करूंगा जो है एमएसीडी। एमएसीडी की फुल फॉर्म होती है मूविंग एवरेज कन्वर्जन डाइवर्जेंस, जिसकी हम यहां पे कंफर्मेशन लेंगे। तो आप यहां पे bank nifty का चार्ट देख रहे हैं, तो bank nifty के चार्ट पे आपको कुछ इस तरीके का चार्ट आपको दिखाई दे रहा होगा। अब हमने यहां पे क्या करा दोस्तों, हमने यहां पे एक कंफर्मेशन ली थी 15 मिनट के चार्ट पे, जिसमें हमने बताया था कि भाई bank nifty जो है वो एक ट्रेंड लाइन का बार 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 सपोर्ट ले रहा है और बाजार जो है वो कहीं ना कहीं सपोर्ट से कहीं ना कहीं क्या आ रहा था, बार बार रिवर्स हो रहा था। बट आज हमने देखा कि भाई बाजार जो है, अगर हम बात करें बावन हजार नौ सौ का जो इसका सपोर्ट लेवल था वो काफी ज्यादा क्रूशल था। बावन हजार नौ सौ का एक सपोर्ट था, इसके नीचे बाजार में सेलिंग बनती थी। दूसरा हमने एक चीज और नोटिस करी, वो ये थी कि भाई अगर आप देखेंगे, जो कि मैंने कल की वीडियो में बताया था और आपको बताया था कि बाजार जो है हाई पे हाई लगातार बनाते हुए जा रहा है, हायर हाई bank nifty में लगातार बनते जा रहे हैं। बट अगर हम ओवरऑल यहां पे देखें तो बाजार में यानी कि एमएसीडी की बात करें, एमएसीडी लगातार नेगेटिव डाइवर्जेंस दे रहा था। अगर आप देखेंगे जब bank nifty का रेट चल रहा था बावन हजार आठ सौ के आसपास, उसके बाद bank nifty ने जो हाई बनाया वो तिरपन हजार दो सौ के आसपास बनाया है। तो लगातार बाजार तो ऊपर जा रहा है, बट अगर आप एमएसीडी में देखेंगे बार्स लगातार नीचे की तरफ जा रहे थे। तो वहां से हमें इंडिकेशन तो मिल गया था कि भाई बाजार में तेजी वेजी कुछ नहीं है, ये एक फर्जी तेजी है, गिरावट आएगी बाजार में। और उसके बाद जैसे ही यहां पे सपोर्ट ब्रेक हुआ, हमने यहां पे सीधा सीधा आपको बता दिया कि भाई सेल पोजीशन यहां पे बनाई जा सकती है। इसका मैसेज हमने Telegram Channel पे कर दिया था। और जो हमारे एडवाइस, जो आपको पता है कि दोस्तों मैं एडवाइजरी भी करता हूं और मैं बाय सेल की कॉल्स भी देता हूं क्योंकि मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट हूं, तो हमारे जो पर्सनल क्लाइंट्स थे उनको भी हमने सेलिंग की सलाह यहां पे दे दी थी। अब इसके बाद क्या हुआ दोस्तों, यहां से बावन हजार नौ सौ से बाजार गिरा और आज यहां से अगर हम देखेंगे तो लो जो देखने को मिला है, लो बना है दोस्तों बावन, बावन हजार दो सौ बयालीस रुपए का लो बना है यहाँ पे fifty two thousand two fifty के आसपास का। तो अगर हम देखेंगे तो अच्छी खासी गिरावट हमें सिक्स फिफ्टी पॉइंट्स के आसपास की गिरावट हमें आज bank nifty में देखने को मिली है एक एनालिसिस से। वो एनालिसिस क्या थी, वो ये थी कि पंद्रह मिनट के चार्ट पे हमें ब्रेकडाउन देखने को मिला है, जिसकी वजह से बाजार में कुछ साढ़े छह सौ पॉइंट की गिरावट आई और जिसकी वजह से लोगों ने आज अच्छा खासा पैसा बनाया। अब यहां पे हमने जैसे कि आपको बताया था कि हम टाइम फ्रेम के कंफर्मेशन की बात करेंगे, ऑप्शन चेन के डेटा को भी बताएंगे, तो सारी चीजें हम बारी बारी से बताएंगे। अब ये हो गया पंद्रह मिनट का चार्ट कि पंद्रह मिनट के चार्ट पे कंफर्मेशन कैसी आई। उसके बाद दोस्तों हमने लिया यहाँ पे वन आवरली का चार्ट और वन आवरली के चार्ट पे एक पैटर्न दोस्तों कल के दिन ऑलरेडी बना हुआ था जिसको बोलते हैं हैंगिंग मैन पैटर्न। अब आप में से काफी लोग बोलेंगे सर होने के बाद आप बता रहे हो, पहले क्यों नहीं बताया। तो अब आपको मैं यहां पे अपने Telegram Channel पे लेके जाता हूं। यह हमारा Chart Analysis के नाम से Telegram Channel है। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है तो डिस्क्रिप्शन पे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, उसको फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए। अब अगर हम देखेंगे तो कल के दिन हमने ये मैसेज कल आपको करा था हैंगिंग मैन का। यहां पे हमने क्लियरली लिख दिया था कि भाई हैंगिंग मैन पैटर्न है और जब रेट चल रहा था fifty two thousand seven eighty four का कि भाई यहां से सेल पोजीशन बनाई जा सकती है, और हमने इस वन लिखा भी था यहां पे। अगर आप देखेंगे कि भाई bank nifty में हैंगिंग मैन पैटर्न है, fifty two thousand six sixty eight के नीचे फाइव हंड्रेड पॉइंट्स का शार्प फॉल आ सकता है। ये हमने क्लियरली लिख दिया था आज के दिन। अगर आप देखेंगे ग्यारह बज के चौंतीस मिनट पे ये सारी चीजें हमने मेंशन कर दी थी। और वहां से अगर आप देखेंगे तो सेवन हंड्रेड से फाइव हंड्रेड पॉइंट अगर नीचे अगर आप माइनस कर देंगे तो बावन हजार दो सौ के आसपास का हमारा एक टारगेट था, वो दोस्तों ऑलमोस्ट अचीव हो गया है। इसके अलावा कल भी अगर आप देखेंगे तो कल भी हमने हैंगिंग मैन का मैसेज, अ, डायरेक्टली यहां पे कर दिया था। अगर आप हमारा Telegram Channel देखते हैं और वहां पे और कल की वीडियो में भी हमने बहुत ज्यादा डिटेल में बता दिया था। तो चलो दोस्तों चार्ट पे आते हैं और चार्ट पे इसको समझते हैं। अगर आप देखेंगे चार्ट को मैं थोड़ा सा जूम करूंगा तो ये हैंगिंग मैन पैटर्न है। हैंगिंग मैन पैटर्न क्या होता है, जो कि अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। हैंगिंग मैन, मैंने कल की वीडियो में बोला था भाई ये पैटर्न बहुत कम आइडेंटिफाई होते हैं, बहुत कम देखने को मिलते हैं, बट जब देखने को मिलते हैं तो वहां पे बाजार की एक्यूरेसी काफी ज्यादा बढ़ जाती है। हैंगिंग मैन पैटर्न टॉप पे बनता है और वो कुछ दिखने में कुछ इस तरीके का होता है।
जिसकी बॉडी हमेशा ऊपर की तरफ होती है और शेडो जो होती है वो हमेशा नीचे की तरफ होती है, जिसको शेडो भी बोल सकते हैं, विक भी बोल सकते हैं, टेल भी बोल सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट कैंडल जो होती है वो आपको देखनी होती है बीरिश कैंडल, और बीरिश कैंडल का लो ब्रेक होता है तो आपको यहाँ पे अपनी सेल पोजीशन बनानी होती है और हैंगिंग मैन के हाई का स्टॉप लॉस रखना होता है। ये सारी चीजें दोस्तों हमारे ट्यूटोरियल्स में है। अगर ये हमारे ऑनलाइन कोर्स जो हमारा Technicalanalysis का ऑनलाइन कोर्स है उसमें हमने बहुत ज़्यादा डिटेल में बहुत सारी 16 टाइप्स ऑफ कैंडलस्टिक, इसके अलावा बहुत सारे चार्ट पैटर्न, इंडिकेटर्स, एमएसीडी की जो बात करो सब सिखाया हुआ है। अगर आप हमारा कोर्स लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे ऐप का लिंक है, डायरेक्टली उसके थ्रू भी आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। बट फिलहाल हम इस टॉपिक पे बात करेंगे किस तरीके का हैंगिंग मैन पैटर्न देखने को मिलता है। तो ये हैंगिंग मैन देखने को मिला, नेक्स्ट कैंडल बेरिश मिली, तो जैसे इसका लो ब्रेक हुआ जो कि बनता था 52,668 का, तो हमने बता दिया कि भाई सेलिंग है इसमें और यहां से शॉर्ट फॉल मिलेगा। तो पहला तो दोस्तों हमने क्या देखा, पहला हमने यहां पे ये देखा कि भाई यहां से हमने ट्रेंड लाइन यूज करा, ट्रेंड लाइन के नीचे सेलिंग बनी तो सेल करा 52,900 के नीचे। जब 52,700 के नीचे गया तो वहां पे और शॉर्ट करा। रीजन उसका क्या था, क्योंकि हैंगिंग मैन का भी सेलिंग की कंफर्मेशन थी, यहां देखने को मिल गई थी, जिसके बाद बाजार ने पूरे 500 पॉइंट्स का टारगेट दिया। इसके साथ साथ अगर आप यहां पे देखेंगे तो बाजार हायर हाई बना रहा था और यहां पे भी एमएसीडी लगातार नेगेटिव डाइवर्जेंस दे रहा था। तो मतलब इंडिकेटर भी, चार्ट पैटर्न भी, इसके साथ साथ कैंडलस्टिक भी, ये तीनों चीजें ना चिल्ला चिल्ला के बोल रही थी कि भाई बेचो मुझे, मुझे बेचो, मैं बढ़ने वाला नहीं हूं। बट ये सारी चीजें ना मतलब बाजार एक आपको इशारा दे रहा था, उस इशारे को आपको समझना था। हालांकि हमने उस इशारे को डिलीवर भी किया Telegram Channel के थ्रू, कल की वीडियो में भी बताया कि भाई बाजार गिरने वाला है, रीजंस, मल्टीपल रीजंस बताए, उसके टाइम फ्रेम्स के बारे में बताया। और अगर आपने उसको फॉलो करके आज अगर आपने ट्रेड बनाया होगा तो मुझे लग रहा है आज आपने बहुत अच्छा पैसा बनाया होगा। और अगर आपने पैसा बनाया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए, जिससे और लोग भी मोटिवेट हो पाए। अब यहां पे दोस्तों हमने बात करी हैंगिंग मैन पैटर्न की और इसके साथ साथ हमने ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन के बारे में बात करी जो कि 15 मिनट के चार्ट पे देखने को मिला था। इसके साथ साथ अगर हम 4 आवरली का चार्ट भी देखें तो वहां पे भी एक पैटर्न देखने को मिला है जिसको बोलते हैं इवनिंग स्टार। हमने ये सारी चीजें Telegram Channel में एक एक चीज हमने Telegram Channel में मेंशन करी थी। तो ये था इवनिंग स्टार पैटर्न और इवनिंग स्टार पैटर्न भी 4 आवरली चार्ट पे देखने को मिला जिसकी सेलिंग की कंफर्मेशन आई और उसके हिसाब से बाजार गिरा। अब चलो दोस्तों ये तो हो गई चार्ट के बारे, बारे में बात या फिर टेक्निकल के बारे में मैंने बताया। अब वापस से जाता हूं Telegram Channel पे और एक मैसेज था दोस्तों जो हमने किया था। अब ये मैसेज क्या था उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूंगा। हमने क्या करा था, जब 52,800 के आसपास, आठ सौ साढ़े आठ सौ के आसपास bank nifty चल रहा था तो हमने एक मैसेज करा जिसमें बताया था कि भाई 53,000 की स्ट्राइक की, यहां पे लिख देता हूं 53,000 के स्ट्राइक की जो कॉल है ऑप्शन चेन का डेटा पढ़ना काफी जरूरी होता है दोस्तों जब आप बाजार में ट्रेडिंग करते हैं। तो यहाँ पे जो इसकी कॉल है उसमें जो ओआई है, ओपन इंटरेस्ट, ओपन इंटरेस्ट क्या होता है, जितनी पोजीशन बाजार में फंसी हुई है, खुली हुई है, फंसी तो नहीं बोलेंगे, जितनी पोजीशन मार्केट में ओपन है, तो 44 लाख पोजीशंस उस टाइम पे कॉल राइटर्स ने राइट करी हुई थी, मतलब बेची हुई थी। तो ये इसकी वैल्यू कितनी थी, 44 लाख के आसपास। और यहीं पे दोस्तों पुट साइड में अगर आप देखते हैं तो पुट साइड में कितनी थी, सिर्फ 23 लाख के आसपास थी। यानी कि अगर आप देखते हैं तो वहां पे ये था कि भाई 44 लाख लोगों को लग रहा था, 44 लाख पोजीशंस जो थी बाजार में सेल थी, यानी कि ज्यादातर लोगों को लग रहा था कि बाजार गिरेगा, और सिर्फ 23 लाख मतलब आधे लोगों को लग रहा था कि बाजार बढ़ेगा। तो उस केस में कहीं ना कहीं बाजार में सेल पोजीशन भी कहीं ना कहीं हावी थी। दूसरा दोस्तों और भी मैं स्ट्राइक्स में देखता हूं तो बावन हजार आठ सौ, बावन हजार छह सौ, बावन हजार पांच सौ पे भी देखता हूं। तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो पुट साइड का जो ओआई था वो बहुत ज्यादा कम था और कॉल साइड का ओआई लगातार बढ़ता हुआ जा रहा था। इसका मैसेज भी हमने टेलीग्राम चैनल पे, पब्लिक टेलीग्राम चैनल पे कर दिया था, आप यहां पे देख सकते हैं। ये मैसेज हमने यहां पे किया था और इस मैसेज में क्लियरली हमने लिख दिया था कि भाई bank nifty में तिरपन हजार के कॉल में 44 लाख का ओआई है जो कि पुट साइड से ज्यादा है। It means market bearish हो सकता है। तिरपन हजार के एसएल से, मतलब तिरपन हजार का एसएल रख सकते हैं, साथ साथ टेक्निकल चार्ट भी सेलिंग शो कर रहा है। भाई और क्या लोगे, बच्चे की जान लोगे क्या? इसके ज्यादा मैं और क्या बताऊं। तिरपन हजार का एसएल भी बता दिया कि भाई 200 पॉइंट का एसएल है, इसको हो, अब, अब मेंटेन करो। और वहां से कितना गिरा है बाजार, तिरपन बावन, अगर आप देखेंगे तो बावन हजार आठ सौ आ गया, मतलब छह सौ साढ़े छह सौ पॉइंट गिर गया दो सौ पॉइंट के एसएल से। ये तो दोस्तों ये हमारा पब्लिक चैनल है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, जो कि बिल्कुल फ्री है, फ्री है, फ्री है। आप इसको ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और जो हमारे पर्सनल क्लाइंट है, यानी कि जो हमसे कॉल टिप्स वगैरह लेते हैं, उनको तो डायरेक्टली हमने कॉल्स ही दी थी। तो यहाँ पे आपको फ्री में भी दोस्तों इतनी सारी सर्विसेज हम प्रोवाइड करते हैं, यानी कि आपको एजुकेट कर, पूरी तरीके से एजुकेट करते हैं। ऑप्शन चेन का डेटा भी पढ़ाते हैं कि भाई कैसे पढ़ सकते हैं, किस तरीके से इससे सीख सकते हैं, टेक्निकल चार्ट्स की एक एक चीज, एक एक बारीकी आपको बताते हैं। तो दोस्तों इसको भी ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आप हम चाहते हैं कि भाई मेरे को आपसे एडवाइजरी चाहिए, एडवाइजरी आप ले सकते हैं। बाकी अगर आप सीखना चाहते हैं तो उसको वीडियो या आप चाहे तो कोर्सेज वगैरह भी आप हमारे ले सकते हैं। फिलहाल दोस्तों अभी और भी चीजें डिस्कस करनी है। अभी हमने bank nifty की बात करी, फिर फिन nifty की बारी आ जाती है। फिर फिन nifty का मैसेज कर रहा, जब फिन nifty चल रहा था तेईस हजार छह सौ के आसपास, बता दिया कि भाई बाजार जो है यहाँ पे राइजिंग मैच बना रहा है और एमएसीडी में क्या है, नेगेटिव डाइवर्जेंस है। फिर उसके बाद अगर हम चार्ट पे जाते हैं तो फिन nifty का चार्ट भी मैं आपको दिखा देता हूं। फिन nifty में भी फिर गिरावट देखने को मिली और वहां से अगर आप देखेंगे तो कितना था, फिन nifty का रेट कितना चल रहा था, यहां से अगर आप देखेंगे तो फिन nifty का उस टाइम रेट था तेईस हजार छह सौ का, लो कितना बना है तेईस हजार चार सौ के आसपास, चार सौ से भी नीचे आया है। आप इसका मैं पंद्रह मिनट का चार्ट आपके सामने लगा देता हूं।
इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, मैं इसका वन आवरली का चार्ट ही लगाता हूँ, तो वन आवरली के चार्ट में भी देखेंगे तो इस तरीके से यहाँ पे हमने मैसेज किया था कि भाई उस टाइम रेट कितना चल रहा था तेईस हज़ार छह सौ का, और उसके बाद कितना आया तेईस हज़ार चार सौ के आसपास आ गया था। तो 200 पॉइंट हमें आज फिर nifty में भी मिल गए थे और इसका जो मैसेज था यानी कि इसकी जो टिप थी वो हमने अपने पर्सनल क्लाइंट्स को दे दी थी। साथ साथ दोस्तों इसके अलावा भी अगर आप Telegram Channel पे जाते हैं तो nifty की एनालिसिस भी हमने करी थी, इसके साथ साथ banknifty की भी एनालिसिस करी थी, टाइम फ्रेम्स को भी बताया था, ऑप्शन चेन का डेटा भी दिखाया और सब में अच्छा खासा बेनिफिट हुआ। जल्दी से nifty की बात कर लेते हैं, फिर मंडे के मार्केट की बात करते हैं कि मंडे को बाजार क्या हो सकता है, ओवरऑल एनालिसिस करेंगे और एक बाजार के एक तीसरे इंडिकेटर की बात करेंगे, बड़ा इंटरेस्टिंग है दोस्तों वो। तो nifty को भी देख लेते हैं। तो भाई nifty में भी ना हुआ क्या था, इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। तो 15 मिनट के चार्ट पे जाते हैं, तो 15 मिनट के चार्ट पे कल के दिन ही, यहाँ से मैं आपको बताना चाहूंगा, कल के दिन ही यहीं पे ही सेलिंग का पैटर्न बन गया था। मैंने कल आपको मेंशन भी करा था भाई बाजार गिर सकता है और आज बाजार गिरा। अब बात करते हैं मंडे की कि मंडे को क्या हो सकता है। आ, हमने nifty के बारे में एनालिसिस करी, निफ्ट, banknifty के बारे में बता दिया, फिर nifty के बारे में बता दिया। nifty ऑलरेडी इवनिंग स्टार बना हुआ था जिसकी वजह से बाजार गिरा, और अभी मुझे लग रहा है कि कुछ और हो सकता है मंडे को, कुछ बड़ा हो सकता है। अब वो बड़ा क्या हो सकता है इसके बारे में चर्चा करने के लिए मैं आपको ओवरऑल चार्ट दिखाना चाहूंगा यहाँ पे nifty का। अब nifty का चार्ट अगर हम देखते हैं तो nifty के चार्ट पे आपको मैं एक ट्रेंड लाइन प्लॉट करके बताता हूं। ये भाई एक ट्रेंड लाइन है, ठीक है। अब ये ट्रेंड लाइन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है, इसको बिल्कुल भी मजाक में मत लीजिएगा, क्योंकि फर्स्ट बॉटम यहाँ, सेकंड बॉटम यहाँ, थर्ड यहाँ, फोर्थ यहाँ, फिफ्थ यहाँ, six, seventh, eight, ninth, nine times में इसमें डाउनफॉल देखने को मिला, यानी कि ब्रेकडाउन देखने को मिला है। अगर अभी आप देखेंगे तो एमएसीडी पूरी तरीके से क्या है, नेगेटिव है, यानी कि पूरा लाल हो चुका है। अब आपको मैं कुछ लेवल्स देना चाहूंगा, इसके बारे में बात करेंगे। भाई लेवल सीधा सीधा ये है कि देखो, अगर यहां पे nifty जो है अगर चौबीस हजार सत्तर के ऊपर जाता है, यहां से चौबीस हजार सत्तर के ऊपर जाता है, मैं लेवल लिख देता हूं दोस्तों, चौबीस हजार सत्तर के ऊपर जाता है तो, तो आपको nifty बुलिश मिल सकता है मंडे वाले दिन। और अगर यहीं पे बाजार रहता है चौबीस हजार तीस, चालीस, चौबीस हजार के नीचे रहता है तो बाजार में एक बड़ा डाउनफॉल भी देखने को मिल सकता है। बड़ा मतलब बहुत ज्यादा बड़ा नहीं, वहां से बाजार जो है मुझे लग रहा है कि तेईस हजार आठ सौ से सात सौ की रेंज आपको दिखा सकता है, डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट की गिरावट दिखा सकता है। आज तो ऑलरेडी दो सौ, ढाई सौ पॉइंट गिर गया था टॉप से, और मुझे लगता है दो सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट, दो सौ पॉइंट और भी ज्यादा गिर सकता है। बट अगर चौबीस हजार सत्तर के ऊपर बाजार जाता है तो वहां से कहीं ना कहीं बुलिश हो सकता है। दूसरा, मैं यहां पे इसका अवरली चार्ट दिखा देता हूं, और अवरली चार्ट पे अगर आप देखेंगे तो ये एक रेंज है। देखो आप इसको थोड़ा सा समझना, मैंने आपको इसके बारे में पहले ही बताया था। काफी लोग है ना कल कमेंट आ रहे थे कि भाई आप सेलिंग सेलिंग बोल रहे थे। देखो मैं आपको बता दूं, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे तीनों दिन हम ना बाजार में बाइंग करवा रहे थे।
आपको पता है दोस्तों, यहाँ से हमने लगातार बाइंग कराई थी, nifty हो चाहे bank nifty हो, हमने क्लियरली बोला था कि भाई यहाँ से बाजार निकला, हम लगातार बाय कराते, डेली बाय करा रहे थे। पहले हमने यहाँ बाय कराया, फिर एक रजिस्टेंस ये बना था, फिर इसके ऊपर बाय कराया था। पता नहीं कौन लोग हैं जो ऐसे ऐसे कमेंट कर रहे हैं, दो चार लोग होते हैं, अगर उनको लगता है कि यार हमारी तरफ से प्रॉपर एजुकेशन नहीं मिल रही तो वो चैनल छोड़ सकते हैं, बट डेली डेली आके कुछ पॉजिटिव भी करेंगे तब भी कमेंट करेंगे। हालांकि मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता उन लोगों से, ठीक है, कुछ होते हैं फालतू के लोग होते हैं, बट फिर भी मैं एक चीज सोच रहा हूँ कि तीन दिन से तो मैं बाजार में बाय करा रहा हूँ, मीडिया में अभी आके मैं बोल रहा हूँ कि भाई बाजार बाय है, जब से bank nifty बाय कराया वहां से 900 पॉइंट बढ़ गया। अब जब सेल बोला मैंने, थर्सडे को सेल बोला, बाजार नहीं गिरा, ठीक है, मतलब bank nifty गिरा, इतना नहीं गिरा बट गिरा। और उसके बाद थर्सडे नाइट को वीडियो बनाई, कल वीडियो बनाई हुई कि भाई इसमें बोला कि बाजार गिरेगा, आज के दिन बोला बाजार गिरा तो बाजार गिर गया, गिरा ना, तो कायदे से ये वीक हमारा बहुत अच्छा गया। एक दिन अच्छा नहीं गया, थर्सडे को एक आध स्टॉप लॉस कट गए होंगे, बट अगर आज दोस्तों अगर आपको 10 कॉल मिल रही है उसमें एक दो स्टॉप लॉस कट रहे हैं तो यार इतनी तो एक्यूरेसी तो मतलब बनती है। ये भी तो अगर सेवेंटी एट्टी परसेंट की एक्यूरेसी है, हंड्रेड परसेंट तो यार आपको भगवान भी नहीं दे सकता अगर भगवान भी आके टिप्स देने लग जाए तो। तो थोड़ा सा समझो यार, थोड़ा सा फोकस करो बाजार पे, थोड़ा सा इस चीज़ों को दोस्तों आपको कहीं ना कहीं समझना पड़ेगा। फिलहाल अब हम बात करते हैं कि देखो यहाँ पे ना एक रेजिस्टेंस था जिसका ब्रेकआउट देखने को मिला था, वो था तेईस हज़ार पाँच सौ के आसपास का, तेईस हज़ार तीन सौ चार, चार सौ के आसपास का था रेजिस्टेंस ये, राइट। अब ना यहाँ से ऑलरेडी बाजार बहुत ज्यादा जा चुका है ऊपर की तरफ, तो मुझे लग रहा है कि थोड़ा बहुत रिवर्सल आएगा। और जिस तरीके से ट्रेंड लाइन के नीचे बाजार चल रहा है, यानी कि चौबीस हज़ार के नीचे बाजार चल रहा है, चौबीस हज़ार सत्तर का जो सपोर्ट ब्रेक करा है उसके नीचे चल रहा है, तो एक बार लग रहा है कि तेईस हज़ार आठ सौ सात सौ तक आ सकता है। काफी लोगों को लग रहा होगा कि नहीं जी नहीं दो सौ तीन सौ पॉइंट नहीं गिरेगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। जब यार तेईस हज़ार पाँच चार सौ से बाजार सीधा चौबीस हज़ार एक सौ डेढ़ सौ लग गया, छः सौ साढ़े छः सौ पॉइंट बढ़ गया, सात सौ पॉइंट बढ़ गया, तो क्या यहाँ से दो सौ ढाई सौ पॉइंट नहीं गिर सकता? गिर सकता है। तो मंडे को बहुत सोच समझ के ट्रेड करना और हमारा पब्लिक Telegram Channel जरूर ज्वाइन करना। कुछ भी रिवर्सल होगा, कुछ भी होगा तो हम वहाँ पे पोस्ट कर देंगे। अभी भी बोल रहा हूँ कि दोस्तों nifty जो है, मैं फिर से अवरली का चार्ट आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे आप इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। अवरली के चार्ट पे अभी भी अगर आप देखेंगे तो nifty जो है, यहाँ से अगर आप चेकआउट करते हैं तो भाई nifty जो है अभी भी अपने जो है सपोर्ट से नीचे ही काम करा रहा है। इसको देख लेंगे दोस्तों, यहाँ पे ये जो सपोर्ट है उसके नीचे ही nifty कहीं ना कहीं काम करा रहा है, जो कि खतरे की घंटी हो सकता है। इसलिए मुझे लग रहा है कि बाजार तेईस हज़ार आठ सौ सात सौ तक आ सकता है। बाकी फिर भी कुछ भी चेंजेस होते हैं, मंडे को कुछ भी बाजार में कोई कैंडलस्टिक पैटर्न बनता है, कोई रिवर्सल बनता है, तो भैया वो हम टेलीग्राम पे अपडेट कर देंगे, तो जरूर हमारा पब्लिक Telegram Channel जरूर ज्वाइन करना। साथ साथ दोस्तों यहाँ पे मैं आपको bank nifty की भी एनालिसिस करके दूंगा, क्योंकि यार bank nifty तो इस बार तो बड़ी फेवरेट रही है हमारी। bank nifty ने तो मतलब मजा ही, मतलब बहुत मजा आया bank nifty में ट्रेड करा है।
मतलब प्रॉफिट ही करके गई है, प्रॉफिट ही देके गई है। बट फिर भी मैं आपको bank nifty के बारे में थोड़ा बताना चाहूँगा कि भाई bank nifty भी है, यहाँ पे सारी लाइनें हटा देता हूँ मैं, और यहाँ से अगर आप देखते हैं तो bank nifty का ये एक सपोर्ट लेवल है, राइट। ये एक सपोर्ट है जो कि बावन हज़ार चार सौ का। अब बावन हज़ार चार सौ का मैं लिख देता हूँ, बावन हज़ार चार सौ का सपोर्ट है ये। अब सपोर्ट के नीचे काम कर रहा है। अगर बाजार बावन हज़ार चार सौ के ऊपर चले जाता वापस से बुलिश कैंडल के साथ, यहाँ पे मान लो बुलिश कैंडल बनती है, बावन हज़ार चार सौ के ऊपर जाता है, तो फिर इसमें आपको एक बार देखना पड़ेगा कि भाई बावन हज़ार चार सौ के ऊपर गया, सस्टेन करा, तो यहाँ से बाय पोजीशन फिर आपकी बन सकती है, बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड कर लीजिएगा। और बाजार अगर वही बावन हज़ार तीन सौ, दो सौ, ढाई सौ के आसपास रहा तो ये जो हाई है जो कि बना तिरपन हज़ार दो सौ के आसपास का, और ये जो लो है कुछ बावन हज़ार दो सौ के आसपास मान के चलो मोटा मोटा, तो मान के चलो आपको अप्रॉक्स थाउजेंड पॉइंट का करेक्शन और bank nifty में दिखाई दे सकता है, जिससे बाजार जो है वो लग रहा है कि इक्यावन हज़ार दो सौ की रेंज आपको मिल सकती है। मैं फिर से कहना चाहूंगा दोस्तों, आपको करना क्या है उसके बारे में बताऊंगा मैं थोड़ा सा और, चलो आपको दोबारा से बता देता हूँ। मैं सारी लाइनें हटा देता हूँ इस तरीके से। चलो हम इसको दोबारा से समझते हैं कैसे करना है इस पे काम। अब देखिए ये एक सपोर्ट है bank nifty का जो कि है बावन हजार चार सौ का, राइट। क्या सपोर्ट है? बावन हजार चार सौ का, मैं लिख देता हूं फिफ्टी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड का। यहाँ पे जो हाई बना था nifty का, वो मान के चलिए, मैं एग्जैक्टली आपको यहाँ पे nifty का हाई बताता हूं, वो है तिरपन हजार दो सौ का। मैं लिख देता हूं तिरपन हजार दो सौ का हाई है, राइट। अब आज जो लो बना वो कितना बना है, फिफ्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास का लो बना है। बट फिर भी मैं यहां से बावन हजार चार सौ और तिरपन हजार दो सौ के बीच में डिफरेंस देखूं तो कितना डिफरेंस है, एट हंड्रेड पॉइंट का। मैं पूरा कैलकुलेट कर रहा हूं इसे। अब अगर देखेंगे कि भाई मंडे को बाजार बावन हजार चार सौ, fifty two thousand four hundred के ऊपर जाता है तो यहां से आपके लिए बाय अपॉर्चुनिटी बनती है, जिसमें डे लो का, आप मतलब आज के लो का आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं, तो, तो फिर भाई आप बाइंग पोजीशन बना के चल सकते हैं। दूसरा, अगर मान लो ऐसा होता है कि बाजार कल भी यानी कि मंडे को बाजार बीरिश रहता है, यहाँ पे बाजार बीरिश रहता है और आज का लो भी ब्रेक करता है, तो यहाँ से सेल पोजीशन यानी कि आप सेल अपॉर्चुनिटी फाइंड करके ये जो प्रीवियस कैंडल है उसके हाई का स्टॉप लॉस रख सकते हैं, जो कि दोस्तों बनता है, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा वो है बावन हजार पांच सौ का, फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। दोस्तों यहाँ पे मैं ना आपको एजुकेशन पर्पज से बता रहा हूँ, मैं नहीं कह रहा कि आप सेल कर दो बाय कर लो, बट आपको पता होना चाहिए अगर मैं कोई ट्रेड ले रहा हूँ तो स्टॉप लॉस टारगेट क्या होना चाहिए। तो फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। तो यहाँ से अगर एट हंड्रेड पॉइंट में माइनस करूँ, फिफ्टी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड में से मैं एट हंड्रेड पॉइंट माइनस करूँ तो टारगेट जो आएगा वो आएगा मोटा मोटा इक्यावन हजार छह सौ के आसपास का। तो यहाँ से फिफ्टी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का टारगेट हमें मिलता है किसमें, bank nifty में। और साथ साथ अगर आपको एक और चीज देखनी है कि बाजार अगर यहाँ से रिवर्स होता है और साथ साथ ये जो है एमएसीडी जो है अगर वो बुलिश में कन्वर्ट होती है, बीरिश की जगह बुलिश में बार बनते हैं, तो भी आपके लिए एक कंफर्मेशन आप इसको ले सकते हैं, किसको, एमएसीडी को। इसका थोड़ा सा ध्यान रखना। तो भाई इतनी डिटेल में आपको एनालिसिस करके बता दी। और मैं अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो इट मीन्स आप सीरियस हैं, आप अपनी ट्रेडिंग लाइफ में या फिर मतलब आप कुछ करना चाहते हैं, ठीक है। तो बाकी इसको बहुत ही सीरियसली लेना, और अगर आप चाहते हैं हमसे डायरेक्टली टिप्स लेना तो भैया वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, नहीं तो स्क्रीन पे नंबर मिलेगा, डायरेक्टली कॉल कर लिया, आप हमसे टिप्स वगैरह भी ले सकते हैं। तो आशा करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की वीडियो में मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में एनालिसिस करी है, मंडे की एनालिसिस करी है, आज बाजार में क्या क्या घटा, क्यों हुआ। और हाँ, एक और चीज़ बोलना भूल गया भाई, तीसरा इंडिकेटर, तीसरा इंडिकेटर बेसिकली उसके लिए आप हमारा इंस्टाग्राम चैनल फॉलो कर लेना, उसमें मैंने तीसरे इंडिकेटर के बारे में बताया हुआ है। तो टेलीग्राम चैनल पे इंस्टाग्राम चैनल का एक वीडियो आपको मिलेगा, उसको भी आप जाके देख लेना। तो चलो दोस्तों, मैं आज की वीडियो समाप्त करता हूँ। आशा करूंगा वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।